हेलो एवरीवन, मैं S K Singh medical counsellor SM Education Services में आप सभी का स्वागत है। NEET PG 2021 का जो काउंसलिंग होगा, इसमें supreme court के तरफ से एक नया सर्कुलर आया है। इस सर्कुलर के बाद क्या हो सकती है Expected cut off, यानी कि पहले दो ही राउंड होते थे ऑल इंडिया कोटा 50% में, राउंड वन राउंड टू। इसके बाद जो भी सीटें बच जाती थी वो स्टेट के रिस्पेक्टेड इंस्टीट्यूट्स को ट्रांसफ़र कर दी जाती थी। लेकिन इस बार से ऐसा नहीं होगा। इस बार राउंड वन भी होगा, राउंड टू होगा और इसके बाद मॉपअप होगा और स्ट्रे वैकेंसी राउंड होगा। ये सभी राउंड ऑनलाइन कराए जाएंगे। तो स्ट्रे वैकेंसी राउंड तक क्या कट ऑफ जा सकती है ब्रांच वाइज, इसके विषय पे बात करने वाला हूँ। तो यदि आप नए हैं लाइक कीजिए, लाइक करते हैं मोटिवेशन आती है और मैं आप लोगों को जो भी इन्फॉर्मेटिव वीडियो होती है वो आप तक पहुंचाने के कोशिश करता हूं। और साथ में सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी करें। और यदि आप चाहते हैं paid counselling guidance लेना तो दिए हुए नंबर पर आप कॉल कर सकते हैं। अगर आपको Admission से रिलेटेड किसी भी तरीके के प्रॉब्लम है या Admission लेना चाहते हैं तो आप कॉल कर सकते हैं, हमसे बात कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले मैं बता दूं कि इस वीडियो के बाद एक और वीडियो आएगा। उस वीडियो में मैं बताऊंगा कि राउंड वन राउंड टू के बाद कितने सीटें बचे थे कौन-कौन से ब्रांच के लिए, राउंड वन राउंड टू के बाद, जो कि स्टेट को ट्रांसफ़र कर दी गई थी और वो सीटें इस बार ऑल इंडिया कोटे में ही रह जाएंगे। तो उससे क्या प्रभाव पड़ने वाला है वो नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा। फिलहाल आज के वीडियो में मैं Expected cut off बताने वाला हूं। वैसे स्टूडेंट जो रेडियोलॉजी के लिए तैयारी कर रहे हैं, रेडियो का सीट चाहिए, ऑल इंडिया कोटा 50% गवर्नमेंट सीट, अगर उनका रैंक 3300 है तो रेडियो का सीट लास्ट राउंड तक मिल सकता है। डर्माटोलॉजी के लिए 4000 रैंक तक, जनरल मेडिसिन का 5500, पीडियाट्रिक्स के लिए 6500, ओबीजी के लिए 10500, टीबी एंड चेस्ट के लिए 9000, ऑर्थोपेडिक्स के लिए 9500, जनरल सर्जरी के लिए 11500 और ऑप्थेल्मोलॉजी के लिए 14000, ईएनटी के लिए 17000 और एनेस्थीसियोलॉजी के लिए 23500। ये मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ, इससे हो सकता है 200 या 500 ऊपर नीचे भी जा सकता है, ऊपर तो नहीं लेकिन नीचे जा सकता है। ये जनरल ओबीसी और ईडब्ल्यूएस का मिलता जुलता होगा। नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा एससी एसटी का। नेक्स्ट जो ब्रांच है वह साइकेट्रिक मेडिसिन के लिए 15,000, रेडियोथेरेपी के लिए 20,000, इमरजेंसी मेडिसिन के लिए 8,000, वहीं न्यूक्लियर मेडिसिन के लिए 3,500 और पैथोलॉजी के लिए 34,000। ये जो कट ऑफ जाएगा इसका मतलब ये नहीं कि सभी कॉलेज में मिलेगा, ये आपको जो लास्ट सीट मिलेंगे यानी कि जो कॉलेज का क्वालिटी अच्छा नहीं होता है, जो थर्ड क्लास का कॉलेज है, उन कॉलेज के लिए ये रैंक जा सकती है। अगर इससे बेस्ट कॉलेज चाहिए तो रैंक इससे हाई रहेगा। जैसे इस इस रैंक पे आपको हो सकता है कि आसाम का कॉलेज मिल जाए या फिर जो इंटीरियर कॉलेजेज हैं वो कॉलेज मिलेगा। ये नहीं कि आपको टॉप मोस्ट कॉलेजेस मिलेंगे, जहाँ पे बॉन्ड ज़्यादा होंगे वही कॉलेज मिल सकते हैं, या फिर जिसका क्वालिटी अच्छा नहीं है या फिर जो लोकेशन वाइज सही नहीं है वही कॉलेज में इस रैंक तक कट ऑफ जा सकती है। क्योंकि राउंड वन राउंड टू के बाद ऑल इंडिया के राउंड वन और स्टेट का राउंड वन, इसके बाद ऑल इंडिया के राउंड टू और स्टेट के राउंड टू, इस दो दो राउंड जब ऑल इंडिया का होता है, दो राउंड स्टेट का होता है, इस बीच में मैक्सिमम सीटें फुलफिल हो जाते हैं। इसके बाद मॉपअप और स्टे वैकेंसी में रेयर केस में उसी कॉलेज का सीटें बचती है जिसका रिपुटेशन अच्छा नहीं होता है, क्वालिटी अच्छा नहीं होता है। तो इस केस में क्या होता है कि कट ऑफ थोड़ा सा हाई चला जाता है और कम स्कोर वाले को भी सीट मिलता है। इस बार तो DNB भी पार्ट ले रहा है ऑल इंडिया कोटे के साथ साथ, तो यहाँ तक जो मैंने आपको एक्सपेक्टेशन दिया हूँ ये एक्सपेक्ट हो सकता है इस स्कोर तक आपको सीटें मिल सकती है, इस रैंक तक आपको मिल सकती है। फिलहाल के वीडियो में इतना ही दोस्तों, थैंक्स फॉर वॉचिंग।